वर्ण तथा वर्णमाला। आप जब भी कुछ बोलते हैं तो आपके मुख से कुछ ध्वनियाँ निकलती हैं, जैसे यदि आपने बोला पापा, इस एक शब्द में अनेक ध्वनियाँ हैं। इसी प्रकार प, आ प, आ, चार ध्वनियाँ। पापा, म, अ, म म, ई, पाँच ध्वनियाँ। मम्मी, द, ई द, ई, चार ध्वनियाँ। दीदी। आपने देखा पापा तथा दीदी शब्द में चार चार ध्वनियाँ हैं, जबकि मम्मी शब्द में ध्वनियों की संख्या पाँच है। इनमें से किसी भी ध्वनि के और टुकड़े नहीं हो सकते। इस प्रकार कहा जा सकता है कि ध्वनि का वह रूप जिसके और टुकड़े नहीं हो सकते, वह वर्ण या अक्षर कहलाता है। वर्णमाला। वर्णों के निश्चित क्रम वाले समूह को वर्णमाला कहते हैं। हर भाषा की अपनी वर्णमाला होती है। हिंदी भाषा की वर्णमाला को दो भागों में बांटा गया है। एक, स्वर। दो, व्यंजन। एक, स्वर। वे सभी वर्ण जो किसी अन्य वर्ण की सहायता के बिना बोले जाते हैं, स्वर कहलाते हैं। हिंदी भाषा में ग्यारह स्वर हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। दो, व्यंजन। वे वर्ण जिनमें स्वर जुड़ा रहता है, उन्हें व्यंजन कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में कुल तैंतीस व्यंजन हैं। क, ख, ग, घ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, ड़, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह। संयुक्त व्यंजन। क्ष, त्र, ज्ञ, श्र।
ये दो वर्णों को जोड़कर बने हैं। इनके अलावा भी हिंदी भाषा में निम्नलिखित वर्ण हैं। अंग, अहल चिन्ह यह उन व्यंजनों के नीचे लगाया जाता है, जिनमें स्वर की ध्वनि न हो। जैसे क में क स्वर की ध्वनि है। यदि हम इसमें से स्वर की ध्वनि हटा लें तो यह लिखा जाएगा क। अतः चिन्ह हल चिन्ह कहलाता है। हमने सीखा, ध्वनि का वह रूप जिसके और अधिक टुकड़े नहीं हो सकते उसे वर्ण या अक्षर कहते हैं। वर्णों के निश्चित क्रम वाले समूह को वर्णमाला कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में स्वर और व्यंजन दोनों होते हैं। हिंदी वर्णमाला में कुल ग्यारह स्वर हैं। हिंदी वर्णमाला में कुल तैंतीस व्यंजन हैं। जिस व्यंजन में स्वर की ध्वनि नहीं होती उसके नीचे ही हल चिन्ह लगाया जाता है।